सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपका कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा कम है? आप किसी भी चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते हैं, आपकी बॉडी का बैलेंस बहुत ज़्यादा कम है, आपका माइंड और बॉडी का बैलेंस अच्छा नहीं है, दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं है। साथ ही साथ आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो हेड की तरफ बहुत कम रहता है, जिससे कि आपकी याददाश्त कमज़ोर होती जा रही है। आप चीज़ों को भूल जाते हैं, आपको कुछ ध्यान रखना होता है बट आप बार बार चीज़ों को भूलने लगते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे आसन के अभ्यास के बारे में जो आपकी इन सारी समस्याओं को दूर करने में आपकी हेल्प करेगा और साथ ही साथ इस आसन के लगातार अभ्यास से आपको और भी कई सारे लाभ मिलेंगे, जिनके बारे में हम आपको इस आसन के अभ्यास के दौरान बताएंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है अतुल मिश्रा और siddhi yoga में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग चलते हैं अपने सालम्ब शीर्षासन यानी कि हेड स्टैंड के अभ्यास की तरफ और इससे पहले इस आसन के बारे में कुछ बातें समझ लेते हैं। तो दोस्तों, ये जो हेड स्टैंड है सालम्ब शीर्षासन, ये एडवांस आसनों की कैटेगरी में आता है और साथ ही साथ ये एक बैलेंसिंग पोज भी है और ये एक इन्वर्जन पोज भी है। तो इस आसन में हम लोग बैलेंस भी करते हैं और इस आसन में हमारा इन्वर्जन भी होता है। इन्वर्जन पोज वो होते हैं जिसमें आपका जो ब्लड फ्लो है वो हेड की तरफ बढ़ जाता है। और दोस्तों, अगर कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की बात करें तो ये एक एडवांस कैटेगरी का आसन है, तो इसके लिए आपका शरीर पूरी तरह से स्वस्थ होना चाहिए, तभी आप इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। अगर अपनी फिजिकल बॉडी की बात करें तो अगर आपको सर्वाइकल की समस्या है, आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, लो ब्लड प्रेशर की समस्या है, आपको शोल्डर से रिलेटेड कोई इंजरी है, आपको बैक से रिलेटेड कोई इंजरी है, तो आपको इस आसन का अभ्यास करने से बचना है। अब चलते हैं दोस्तों अपने आसन के अभ्यास की तरफ। तो जो हमारा हेड स्टैंड है शीर्षासन, इसके अभ्यास को शुरू करने से पहले आपको कुछ प्री, प्री प्रैक्टिसेस और प्री आसनास का अभ्यास करना है। तो अगर प्री आसनास की बात करें तो आपको डाउनवर्ड फेसिंग डॉग, अधोमुख श्वानासन, three legged downward facing dog, एक पाद अधोमुख श्वानासन, दोनों का अभ्यास करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और साथ ही साथ हेड स्टैंड जो होता है आपका सालम्ब शीर्षासन, इसकी कुछ वेरिएशंस होती हैं, उनका अभ्यास भी हम लोग कर सकते हैं अपने आप को इस आसन के अभ्यास के लिए तैयार करने के लिए। ठीक है, तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपने शीर्षासन हेड स्टैंड के अभ्यास की तरफ। तो सबसे पहले हमको इस आसन का अभ्यास करने के लिए टेबल टॉप की पोजीशन में आना है और उसके बाद वज्रासन में बैठ जाना है। तो दोस्तों इस आसन की अभ्यास की शुरुआत हम वज्रासन से करते हैं। ठीक है, और ये आसन जो है बैलेंसिंग भी है और इन्वर्जन पोज भी है। तो इन्वर्जन पोजेज में हमारा जो ब्लड फ्लो है वो हमारे हेड की तरफ बढ़ जाता है और इस आसन के अभ्यास में हमें अपने हेड पर अपनी बॉडी को बैलेंस करना होता है। तो स्टार्टिंग में हम लोग वॉल का यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। और स्टार्टिंग में इस आसन की कुछ हाफ वेरिएशंस भी हैं, वो हम प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले इस आसन के अभ्यास के लिए आपके हाथों की पोजीशन क्या रहती है वो हम लोग देखते हैं। तो देखिए, आपको अपने दोनों हाथों से इस तरीके से अपनी एल्बोज को पकड़ लेना है और फिर अपने दोनों एल्बोज को इस तरीके से सीधा कर देंगे। तो दोनों एल्बोज में इतना गैप रहेगा आपका, दोनों एल्बोज आपकी शोल्डर वाइड ओपन रहेंगी। आपको अपनी एल्बोज को बहुत ज़्यादा शोल्डर की लाइन से बाहर ओपन नहीं करना है। उसके बाद आपको अपनी हाथ की उंगलियों को इस तरीके से लॉक कर लेना है और आपके हाथ के अंगूठे जो हैं इस तरीके से खुले रहेंगे। आपको अपने हाथ के अंगूठों को लॉक नहीं करना है, ठीक है। बहुत से लोग इस तरीके से पोजीशन ले लेते हैं हेड स्टैंड करने के लिए, तो यह गलत तरीका है। आपको अपने हाथ के अंगूठों को खोल के रखना है, ठीक है। हाथ की उंगलियों को इस तरीके से लॉक करके अपने हाथ की हथेलियों को इस तरीके से रखना है। तो आपकी जो पिंकी फिंगर है और आपकी जो रिंग फिंगर है, इन दोनों उंगलियों को आपको मैट पर टच रखना है इस तरीके से। बाकी की उंगलियां आपकी मैट से ऊपर रहेंगी, ठीक है। तो आपकी पिंकी फिंगर और आपकी रिंग फिंगर को मैक्सिमम आपको टच करना है, हाथों को इस तरीके से रखना है। और आपके हेड की बात करें तो आपके हेड को आपको दो पार्ट में डिवाइड कर देना है, एक आपका top of the head part और एक आपका हेड का सामने वाला पार्ट। तो देखिए, top of the head part और सामने वाला पार्ट। तो ये जो आपका सहस्त्रार्ध चक्र वाला पार्ट है, जो आपका top of the head part है, वो आपका दोनों हाथ की हथेलियों के ऊपर आएगा और आपका जो हेड का सामने वाला पार्ट है वो मैट पर रहेगा, ठीक है। और फोरहेड आपका मैट से ऊपर रहेगा, तो कोई भी इस तरीके से नहीं करेगा, ठीक है। आपको जो है अपना हेड का ऊपर वाला पार्ट अपनी हाथ की हथेलियों पर और जो फ्रंट वाला पार्ट है आपके हेड का वो आपको मैट पर रख देना है इस तरीके से, ठीक है। दोनों पैर के अंगूठों और उंगलियों को इन करना है और धीरे धीरे आपको अपने दोनों घुटनों को सीधा कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको दोनों पैरों को धीरे धीरे आगे की तरफ लेके आना है और अपनी बैक को इस तरीके से थोड़ा सा हंच करेंगे। अपनी बॉडी का मैक्सिमम वेट जो है अपने हेड की तरफ शिफ्ट करना है। दोनों हाथ के अंगूठे आपके हेड पर सपोर्ट करेंगे। आपको अपने हाथ की उंगली का जो फिंगर लॉक है वो बिल्कुल टाइट रखना है। तो आपको इस तरीके से प्रैक्टिस करनी है पहले हेड स्टैंड की। अगर पॉसिबल है तो आप एक लेग को बैंड करके इस तरीके से जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी बॉडी को ऊपर उठाने की। आप चाहें तो दोनों लेग्स को इस तरीके से बैंड करके आप हाफ हेड स्टैंड की प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं तो आप एक पैर को नीचे रखिए, एक पैर को आप सीधा करके आप कर सकते हैं। आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं हेड स्टैंड की, देखिए। और आप चाहें तो स्टार्टिंग में आप दोनों पैरों के टिप ऑफ द फिंगर्स पर आकर अपने बॉडी वेट को हेड की तरफ शिफ्ट करके आप यहाँ पर होल्ड कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि धीरे-धीरे आप अपने बॉडी वेट को हेड की तरफ शिफ्ट करेंगे और आपके हेड की स्ट्रेंथ धीरे-धीरे बढ़ेगी, आपके हाथों की उंगलियों के फिंगर लॉक की जो स्ट्रेंथ है, फिंगर्स की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, तो आप अच्छे से बैलेंस कर पाएंगे। क्योंकि एकदम से आप पहले, ऐसी कोई ट्रिक नहीं है कि जिससे कि आपकी जो मसल्स हैं वो एक बार में स्ट्रांग हो जाएं।
आपकी मसल्स को स्ट्रांग होने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते हैं, जैसे जैसे आपकी मसल्स काम करती हैं, तो आपकी जो मसल्स जो है वो स्ट्रांग होने होती जाती हैं। आपके हर आसन के अभ्यास में आपकी मसल्स डिफरेंट तरीके से काम करती हैं। कुछ आसनों के अभ्यास में मसल्स स्ट्रेच होती हैं, कुछ आसनों के अभ्यास में मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, कुछ आसनों के अभ्यास में मसल्स टोन होती हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से जब आपकी मसल काम करती हैं तो डिफरेंट डिफरेंट तरह से आपकी मसल्स जो है वो तैयार होती हैं। अब जिन लोगों को बैलेंसिंग में दिक्कत आती है इस आसन के अभ्यास में, आप लोग पैरों को ऊपर नहीं कर पा रहे हैं, कुछ लोगों को डर लगता है, कुछ लोगों का बैलेंस अच्छा नहीं है, तो वो लोग वॉल के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं इस आसन के अभ्यास की, ठीक है। तो देखिए, अगर आप इस आसन के अभ्यास की प्रैक्टिस कर रहे हैं और आप अपना हेड जब मैट पर रखते हैं तो आपका हेड जो है वो हर्ट होता है। कुछ लोगों को हेड में पेन रहेगा, हर्ट होगा, क्योंकि जब वो मैट पर प्रेस होता है तो कुछ लोगों की मैट बहुत ज़्यादा थिक नहीं होती, बहुत ज़्यादा पतली मैट होती है लोगों के पास, या फिर कुछ लोगों को दिक्कत रहती है कि आपका हेड जो है हर्ट हो रहा है। तो आप जो है इस तरीके से योगा ब्लैंकेट आप ले सकते हैं और ब्लैंकेट के सहारे से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो देखिए, आप अपने हेड को अगर ब्लैंकेट पर रखेंगे तो थोड़ा सा और सॉफ्ट आपको बेस मिलेगा आपके हेड के नीचे, तो थोड़ा सा आप और कंफर्टेबल रहेंगे। तो देखिए, वॉल के साथ आपको किस तरीके से करना है, आपको अपने ब्लैंकेट को वॉल से थोड़ा सा दूर रखना है, ठीक है। और उसके बाद हाथों की पोजीशन सेम रहेगी, ठीक है, पैरों की पोजीशन सेम रहेगी। और देखिए, वॉल के साथ सपोर्ट से आप किस तरीके से करेंगे। तो सबसे ज़रूरी चीज़ कि आपको अपने वॉल से थोड़ा सा दूर रहना। अगर आप वॉल से बिल्कुल सटे हुए रहेंगे तो आप प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। तो स्टार्टिंग में वॉल से थोड़ा दूर रहना है, आपको अपने फिंगर लॉक कर लेना है, एल्बोज को शोल्डर वाइड ओपन रखेंगे, अपने हेड को इस तरीके से रख लीजिए जैसे हमने आपको पोजीशन अभी बताई थी। पैर को, पैरों को घुटनों से सीधा करना है, धीरे धीरे पैरों को आगे की तरफ लेके आएंगे। आपको अपने किसी भी एक पैर को ऊपर की तरफ उठाना है, ठीक है। पहला आप इस तरीके से बॉडी को पंप कीजिए और जंप करके दोनों पैरों को इस तरीके से वॉल से टच कर दीजिए, ठीक है। दूसरा तरीका आप क्या कर सकते हैं, आप पैर को इस तरीके से पंप कर सकते हैं और धीरे से अपने लेग को बैंड करके टच कर दीजिए एक पैर को, फिर दूसरे को बैंड करके भी कर सकते हैं। दोनों पैरों को सीधा करके भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, पैर के अंगूठे और उंगलियों को बाहर की तरफ। तो जब आप यहाँ पर बैलेंस कर रहे हैं, धीरे धीरे आप ट्राई कीजिए, एक पैर को वॉल से थोड़ा दूर कीजिए, फिर दूसरे पैर को वॉल से थोड़ा दूर करके प्रैक्टिस कीजिए बैलेंस बनाना। अभी आपको दोनों पैरों को मिलाना नहीं है, एक दूसरे से दूर रखना है, ठीक है, जिससे कि आप बैलेंस कर पाए। जब धीरे धीरे आपका बैलेंस बनने लगता है तब आप अपने दोनों दोनों पैरों को आपस में मिला सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। और जब भी आप वापस आ रहे हैं तो ध्यान रखिए, अगर आप बैलेंस बना रहे हैं, आप गिर रहे हैं, तो आपको एकदम से नीचे की तरफ नहीं आना। आप जब गिर रहे हैं तो आपको अपने दोनों पैरों को इस तरीके से खोल दीजिए और पैरों को धीरे धीरे वापस अपनी मैट पर लेके आना है। तो देखिए, जब आप अभ्यास करते हैं अपने हेड स्टैंड का, अपने सालम्ब शीर्षासन का, तो जो ब्लड सर्कुलेशन है वो आपके हेड की तरफ बढ़ती है, ठीक है, जो जो आपके पैरों का ब्लड है, जो आपके एब्डोमेन का ब्लड है, जो आपके लंग्स का ब्लड है, वो आपके हेड की तरफ आता है और आपके फेस की तरफ आता है। तो इस आसन के अभ्यास से आपके फेस का ग्लो बढ़ता है। आपके हेड की तरफ जब ज़्यादा ब्लड मिलता है आपको तो आपका कंसंट्रेशन इंप्रूव होता है, आपकी याददाश्त अच्छी होती है, आपका नर्वस सिस्टम, आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है अच्छे से काम करने लगता है। साथ ही साथ साथ ही साथ इस आसन के अभ्यास से आपका डायफ्राम भी अच्छे से एक्सपेंड होता है, तो आपकी लंग्स कैपेसिटी इंप्रूव होती है, आपका फोकस इंप्रूव होता है, आप अच्छे से फोकस कर पाते हैं चीज़ों पर और आपकी जो है मेंटलिटी और ज़्यादा स्ट्रांग होती है, आप मेंटली और ज़्यादा स्ट्रांग बन जाते हैं, पॉजिटिविटी बढ़ती है आपके शरीर के अंदर, आपका रेंज ऑफ मोशन इंप्रूव होता है, बॉडी का अलाइनमेंट अच्छा होता है, आप जो है बैलेंस अच्छे से कर पाते हैं, आप अपने माइंड और बॉडी को अच्छे से बैलेंस कर पाते हैं, कंबाइन कर पाते हैं इस आसन के अभ्यास से। तो देखिए, जब आप थोड़े समय तक वॉल के साथ अभ्यास कर लेते हैं, फिर आपको विदाउट वॉल अभ्यास करना होता है। ठीक है, आप यहाँ ब्लैंकेट के साथ भी कर सकते हैं, विदाउट ब्लैंकेट भी कर सकते हैं। अगर आपको हेड में हर्ट होता है तो आप ब्लैंकेट का यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ लोग जब अभ्यास करते हैं तो क्या होता है कि आपकी एल्बोज का जो है वो गैप बढ़ जाता है। जब आप अभ्यास कर रहे हैं तो एल्बोज का गैप बढ़ जाता है, आपकी एल्बोज जो है वो स्लाइड होने लगती हैं। तो उसके लिए आपको योगा बेल्ट लेनी है, क्योंकि अगर आपकी एल्बोज का गैप बढ़ जाता है तो आपका जो शीर्षासन, सालम्ब शीर्षासन है, हेड स्टैंड है, उसका अलाइनमेंट ठीक नहीं रह पाता। तो इसलिए आपको योगा बेल्ट का यूज़ करना है। आप बेल्ट को इस तरीके से लॉक कर लीजिए, ठीक है, और आपको इस तरीके से लॉक कर लेना है, ठीक है, और दोनों हाथों को जो है बेल्ट के अंदर आपको इस तरीके से डाल देना है। तो इस तरीके से आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो देखिए आपको अपने दोनों हाथों को शोल्डर लाइन में रखना है, इतना गैप ले लेना है। तो इससे क्या होगा कि जब आप फिंगर लॉक करेंगे तो आपकी एल्बोज एक दूसरे से दूर नहीं जा पाएगी, ठीक है, और आपका जो बॉडी का अलाइनमेंट है वो अच्छा बना रहेगा। तो स्टार्टिंग में जो लोग प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है ना, आप प्रैक्टिस कर रहे हैं और जब आप हेड स्टैंड में जा रहे हैं तो आपको लग रहा है कि आपकी एल्बोज जो हैं एक दूसरे कौनी एक दूसरे से दूर जा रही हैं, बहुत वाइडली ऊपर हो रही है आपकी एल्बोज, तो आप बेल्ट का यूज़ कीजिए। देखिए सेम पोजीशन आपको लेनी है इस तरीके से, हेड को डाउन कर दीजिए, घुटनों को सीधा कर दीजिए। तो आप चाहें तो एक एक करके अपने पैरों को बैंड कर सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर। फिर धीरे धीरे बैलेंस को इम्प्रूव होने दीजिए और धीरे धीरे एक एक करके आप अपनी दोनों पैरों को सीधा कर सकते हैं। देखिए आपको अपनी बॉडी को बिल्कुल एक लाइन में रखना है, कोई भी इस तरीके से बैक पर प्रेशर नहीं डालेगा, ठीक है। आपके बैक पर प्रेशर नहीं आना चाहिए, आपकी जो बॉडी है वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, स्पाइन बिल्कुल सीधी होनी चाहिए इस आसन के अभ्यास में, ठीक है। वापस आने के लिए क्या करना है, सेम रिवर्स ऑर्डर में जैसे आप अभ्यास में गए थे, नी को बेंड कीजिए और धीरे धीरे नीचे लेके आइए, एक एक करके अपने पैर को डाउन कर देंगे। तो पहला तरीका तो यह है, इस तरीके से आप फाइनल पोज में जा सकते हैं। दूसरा तरीका एक और है, ठीक है, तो जिन लोगों की एल्बोज स्लिप होती हैं तो वो बेल्ट का यूज़ करेंगे अपनी एल्बोज को अच्छे से पास रखने के लिए, जिससे कि आपके आसन का अलाइनमेंट ठीक रहे, क्योंकि अगर आपकी एल्बोज एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर हो जाएंगी तो आप जो है आसन का अभ्यास अच्छे से नहीं कर पाएंगे, आपका अलाइनमेंट ठीक नहीं रहेगा, ठीक है। अब देखिए सालम्ब शीर्षासन में आप लोग जो दूसरा तरीका है वो किस तरीके से कर सकते हैं, आपको फिर से इतना गैप रखना है, फिंगर लॉक रखना है इस तरीके से, और अपने हेड को इस तरीके से रख दीजिए, एल्बो को, एल्बोज को एडजस्ट कीजिए, घुटनों को सीधे रखेंगे, पैरों को आगे लेके आइए और आगे लेके आइए, अपना बॉडी वेट शिफ्ट कीजिए, अपने दाएं पैर को ऊपर उठाना है, फिर धीरे धीरे बाएं पैर को यहाँ पर बैलेंस कीजिए पहले थोड़ी देर, फिर धीरे धीरे जैसे आपका बैलेंस इंप्रूव होता है आप अपने बाएं पैर को ऊपर उठाते जाइए, उठाते जाइए, दोनों पैरों को मिला लीजिए, पैर के अंगूठे और उंगलियां बाहर की तरफ, आप चाहें तो अंदर की तरफ टक करके भी प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी काफ मसल को स्ट्रेच करने के लिए, आप चाहें तो पॉइंट आउट करके भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अपनी बॉडी को बिल्कुल सीधा रखना है। देखिए आपके हेड की स्ट्रेंथ बढ़ती है क्योंकि सारा बॉडी वेट जो है आपके हेड पर रहता है, आपके हैंड्स पर भी कुछ वेट रहता है, तो आपके शोल्डर्स और हैंड्स की स्ट्रेंथ भी इंप्रूव होती है। वापस आने के लिए धीरे से लेग्स को ओपन कर दीजिए और धीरे धीरे वापस आ जाएंगे। एक और तरीका है फाइनल पोज में जाने का, तो जब आपकी स्ट्रेंथ अच्छी हो जाती है तब आप दोनों पैर के साथ देखिए धीरे धीरे, आप चाहें तो इस तरीके से हाफ में होल्ड कर सकते हैं, फिर धीरे धीरे अपने पैरों को ऊपर उठाइए और बिल्कुल सीधा पूरी बॉडी को एक लाइन में लेके आ जाएंगे। ब्रीथिंग पर ध्यान दीजिए, बैलेंस करके रखिए, ब्लड सर्कुलेशन को फील करेंगे। जब आप इस आसन को होल्ड करेंगे थोड़ी देर बाद आपको आपकी पैरों में नमनेस फील होगी, जो ब्लड है वो नीचे की तरफ आ रहा है आपके हेड की तरफ। वापस आने के लिए धीरे धीरे रिवर्स ऑर्डर में हिप्स को पीछे की तरफ मूव कीजिए और लेग्स को डाउन करेंगे धीरे धीरे। जिस तरीके से आप आसन के अभ्यास में जाते हैं उसी तरीके से आसन के अभ्यास से वापस आते हैं। तो हर बार हेड स्टैंड का अभ्यास करने के बाद आपको चाइल्ड पोज में इस तरीके से बालासन में रिलैक्स करना होता है, जिससे कि आपकी ब्लड सर्कुलेशन बॉडी के अंदर नॉर्मल हो जाए। अच्छे से रिलैक्स होने दीजिए।
तो हेड स्टैंड के लगातार अभ्यास से आपकी शोल्डर और नेक मसल्स की स्ट्रेंथ भी इंप्रूव होती है, हेड की हेड की स्ट्रेंथ इंप्रूव होती है और इस आसन के लगातार अभ्यास से आपको बहुत सारे फिजिकल और मेंटल बेनिफिट भी मिलते हैं। तो जब आप इस आसन के अभ्यास को शुरू करते हैं तो स्टार्टिंग में जो भी वेरिएशन आप कर रहे हैं उन सारे वेरिएशंस में आपको 15 से 20 सेकंड का होल्डिंग टाइम लेना है स्टार्टिंग में एज अ बिगिनर। फिर धीरे धीरे आपको जो है 5-5 10-10 सेकंड करके हर वीक अपनी टाइमिंग को बढ़ाना है और आप 2 से 3 मिनट तक जब इस आसन के अभ्यास को करने लगेंगे तब आपके जो बेनिफिट्स हैं वो बढ़ जाएंगे। ठीक है, आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, आप इंटरनली स्ट्रांग होने लगेंगे, आप अपनी इनर बॉडी से कनेक्ट हो पाएंगे, आपकी इनर पीस के लिए ये आसन आपको हेल्प करेगा। ठीक है, आपकी इनर बॉडी से कनेक्ट होने में हेल्प करेगा। साथ ही साथ इस आसन के अभ्यास से आपकी रेंज ऑफ मोशन इंप्रूव होती है। ठीक है, आप जो है अपने हार्मोन्स को कंट्रोल कर पाएंगे इस आसन के अभ्यास में। ठीक है, और
जो ये आसन है आपको बहुत ही अनलिमिटेड बेनिफिट्स आपको मिलेंगे इसके लगातार अभ्यास से। तो मैं आशा करता हूं कि इस सारी जानकारी के साथ आप लोग इस आसन का अच्छे से अभ्यास कर पाएंगे। और अगर आ, हम लोग बात करें इस आसन के बेनिफिट्स की, तो ये आपको और भी कई बेनिफिट देता है। ये आपके चक्र चक्र जो होते हैं हमारे बॉडी के अंदर सात चक्र हैं, उनमें से जो हमारा सहस्त्रार्ध चक्र है, क्राउन चक्र और हमारा अजना चक्र, हमारा जो दोनों भावों के बीच में हमारा अजना चक्र होता है, उसको एक्टिवेट करने में हेल्प करता है। आपके शरीर के अंदर आपकी समान वायु और आपकी उदान वायु को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, डाइजेशन को भी बेटर बनाता है और ब्लड सर्कुलेशन तो फेस की तरफ इंप्रूव इंप्रूव होता है, जिससे कि आपका फेस का ग्लो इंप्रूव होता है। तो काफ़ी सारे बेनिफिट आपको मिलेंगे और आपको ध्यान रखना है कि जो स्टेप बताए हैं उन्हीं स्टेप से आपको इस आसन के अभ्यास को शुरू करना है और जो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस बताई हैं उनका आपको खास ध्यान रखना है। मैं बता दूं खासतौर से इस पे लेडीज़ में अगर आपका मेंस्ट्रुएशन टाइम चल रहा है तो आपको इन्वर्जन पोज का अभ्यास नहीं करना है, किसी भी इन्वर्जन पोज का अभ्यास नहीं करना है। और शीर्षासन को king of the inversion pose कहते हैं। तो यह है सारे इन्वर्जन पोजेस का, सारे आसनों का राजा है ये आसन। तो आप देख लीजिए कि कितना इंपॉर्टेंट और कितना अच्छा आसन है। इसका अभ्यास सभी को आना चाहिए, जिससे कि आप अपने स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन को दूर कर सकें, अपने शरीर को स्वस्थ रख सकें। तो आप करिए अपने सालम्ब शीर्षासन हेड स्टैंड का अभ्यास। हम आपसे मिलते हैं अगले अभ्यास में एक और नए आसन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।